ओके तो भाई हम जानते हैं ganapath का टीजर को देखने के बाद बहुत से फिल्मी भाई इसमें बुरा क्या है बता रहे हैं, पर वो बुरा क्या है बताने को जाके इसका अच्छाई को इग्नोर कर रहे हैं। इसमें बहुत से अच्छी बातें भी तो है यार, उसके बारे में कोई क्यों नहीं बता रहे, दोनों के बारे में बताना चाहिए ना। खैर कोई नहीं, उसके लिए हम है ना आपका भाई बताएगा इसमें अच्छाई क्या है। इस टीजर में हमने जो भी डिटेल को नोटिस किया है ना भाई, उसे देखने के बाद आप भी मेकर्स का एक बार प्रशंसा करोगे। तो चलो अब टाइम वेस्ट करके क्या फायदा, इस टीजर की डिटेल्स गिनना शुरू करते हैं। पहला डिटेल्स, इस टीजर का स्टार्टिंग में हमें ganapath को दिखाया जाता है और एंडिंग में गणपति बप्पा को। असल में इसे ऐसे ही नहीं दिखाया है, इसके जरिए हमें एक कहानी बताया है। देखो टीजर का पहला शॉट में हमें ganapath को ध्यान करते हुए दिखाया है, जिसका मतलब कि सब कुछ ठीक है, कंट्रोल में है। पर फिर अगला शॉट में हमें एक सुपर एडवांस सिटी को दिखाया जाता है, जहां से कोई एक पावरफुल बंदा आता है, जिसे देखकर पता चल रहा है कि यहाँ का सब कुछ इसी का कंट्रोल में है। ये चाहे तो इस सोसाइटी के लोग जी रहे हैं और ये चाहे तो इस सोसाइटी के लोग मर रहे हैं। खाना पीना जीना सब इसी का कंट्रोल में है भाई। पर फिर कुछ ऐसा होता है जिसके बाद की हमें इमरजेंसी एग्जिट वाला शॉट दिखाया जाता है, और ये इमरजेंसी एग्जिट वाला शॉट दिखाते ही अगला शॉट में हमें वो बड़ा वाला गेट क्लोज होते हुए दिखाया है, जिसका मतलब कि हम समझ सकते हैं यहाँ कुछ बड़ा कांड होने वाला है, इसीलिए इमरजेंसी से कोई भाग रहा है और सबकी आशाओं की किरण भी ढल रहा है। मतलब जहाँ से मदद मिल सकता था वहाँ का गेट क्लोज हो रहा है। ठीक तभी अगला शॉट में सब भगवान को प्रार्थना करने लगते हैं, क्योंकि उनके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो ये भगवान को बुलाते ही उसका अगला शॉट में हम ganapath की आंख खुलते हुए देखते हैं और उसके बाद हम ganapath को एक के बाद एक फाइट लड़ते हुए देखते हैं टीजर की आखिरी शॉट तक। और आखिरी शॉट में हमें गणपति जी को देखने मिलता है। इसका मतलब आप समझे, स्टार्टिंग में ganapath ध्यान में था तो मतलब सब स्टेबल था, पर जब वो सुपर एडवांस सिटी से कोई आकर सब कुछ गड़बड़ करने लगता है तो सब भगवान को बुलाने लगते हैं और वो बुलाते ही ganapath की आंखें खुलता है, उसका ध्यान टूटता है, मतलब सब स्टेबल से अनस्टेबल हो चुका है। तो फिर और होना क्या था, जब से उसका आंखें खुलता है वो बस एक के बाद एक फाइट करते जाता है और सबको निपटा देता है। उसके बाद आखिर में सबको गणपति जी भी दिख जाते हैं, तो इसका मतलब सब ठीक हो चुका है। ये प्रार्थना कर रहे थे तो वो दर्शन दे दिए, ये उनका प्रॉब्लम सॉल्व करने को बोल रहे थे तो वो इनके लिए एक रक्षक भेज दिए। समझ गए ना अच्छे से। पहले सब ठीक था, प्रॉब्लम आया, ये भगवान को बुलाए, भगवान दर्शन दे दिए, मतलब वो इनको संकट से उद्धार कर लिए। इसीलिए टीजर स्टार्ट ganapath से होता है और टीजर खत्म गणपति बप्पा से। और शायद इसीलिए भी हमें वो डायलॉग सुनने मिलता है जब बच्चन साहब बोलते हैं ये लड़ाई तब तक मत लड़ना जब तक हमारा योद्धा ना आ जाए। मतलब वो भगवान को प्रार्थना करने के बाद यही योद्धा का वेट कर रहे थे जिसे रक्षक बनाकर भगवान भेजने वाले थे। मस्त था भाई, जिस तरह से ये डिटेल को टीजर का स्टार्टिंग और एंडिंग में कनेक्ट करके दिखाया गया उसे देखकर बहुत मजा आया और डिकोड करने में भी बहुत मजा आया। अब मूवी में क्या कैसे होगा तो पता नहीं, पर यहाँ जिस तरह से इस डिटेल्स को हमारे सामने रखा गया कड़क, लेकिन आपने इसे मिस कर दिया था ना, कोई बात नहीं। अगला ये लोगो हमें यहाँ का सारे बोरियों के ऊपर दिख रहा है, जैसे कि रोलेक्स का बिच्छू सिंबल। अब इसका मतलब क्या है ये तो पता नहीं, पर यही लोग आगे हमें वो रिंग में भी देखने मिल जाता है जो कि उस सुपर एडवांस सिटी के अंदर है। देखो यहाँ नीचे भी है और यहाँ चारों तरफ भी, मतलब ये लोगो शायद इसका मेन विलन का है, इसीलिए इस रिंग से लेकर उस बोरियों तक हर जगह इसका सिंबल हमें दिख रहा है। नेक्स्ट हमें पता है जब इन लोगों के ऊपर प्रॉब्लम आए तो इसमें ganapath ही सबका रखवाला बनने वाला है, पर वो कहीं बाहर से नहीं आने वाला, वो भी यहाँ से ही निकलने वाला है और ये सब बहुत दिन तक झेलने वाला है, क्योंकि आप ये सीन पर देख सकते हो गणपत भी पानी के लिए लाइन में लगा है, मतलब गणपत भी यहाँ का ही रहने वाला है। हाँ शायद यहाँ से ही वो धीरे धीरे आगे बढ़ेगा और वहाँ पहुंचेगा और क्या पता वहाँ पहुँचने के बाद वो थोड़ा बदल भी जाएगा, क्योंकि हम देख सकते हैं वो वहाँ पहुँचने के बाद थोड़ा अय्यासी करने लगा है। और ये सीन पर देखकर तो ऐसा लग रहा है जैसे गणपत इन काला सूट वालों के लिए लड़ रहा है, बोले तो विलन का चमचागिरी करने लगा है। लेकिन कोई बात नहीं, जैसा कि हमने पहले बात किया था उन लोगों के ऊपर अत्याचार बढ़ते ही ये खुद ब खुद बदल जाएगा और उनका मदद करने लगेगा, जिसका कि हिंट हमें गणपत का लास्ट डायलॉग से मिलता है, जब अपनों पर बात आती है तब अपन की हट जाती है। मतलब ये यहाँ टॉप पर आएगा, थोड़ा भटकेगा और जब अपनों पे बात आएगा तो ये विलन के खिलाफ हो जाएगा। खैर देखते हैं क्या होगा, पर ये तो पक्का है कि गणपत यहाँ से ही निकलेगा। भले ही अभी नए नए जूते पहनकर डांस कर रहा हो, लेकिन पहले एक जूते में ही महीना काट रहा होगा। देख रहे हो ना, चीन या जापान का फाइट सीन पे ये जो जूता पहना है वही जूते पे किसी और लोकेशन में भी दिख रहा है। खैर इस चाइना या जापान का फाइट सीन की बात कर ही रहे हैं तो बता दे यहाँ का एक फाइट सीन में हमें जस्सी भी दिख रही है, जिसे देखकर हमें लग रहा है कि यहाँ ही गणपत और जस्सी फर्स्ट टाइम मिलने वाले हैं। आपको क्या लगता है? नेक्स्ट देखो, इसका स्टोरी 2070 में सेट है और उसके हिसाब से हमें सब दिखाया भी है, रिच सिटी, पुअर सिटी, पानी का मचमच है ना, बाकी जो भी हो, लेकिन उन सब के अलावा एक और इंटरेस्टिंग चीज भी इसमें दिखाया है और वो है ये टाइगर। मतलब इंटरेस्टिंग हम इस टाइगर के वीएफएक्स या सीजीआई के लिए नहीं बोल रहे, हम बोल रहे हैं इस टाइगर के नंबर के लिए। इसके ऊपर हमें नंबर दो लिखा हुआ देखने में मिल जाता है, जिसका मतलब हो सकता है कि ऐसा रोबोट टाइगर जैसा प्राणी हमें और भी देखने मिले, एक दो तीन चार नंबर के हिसाब से, है ना। और क्या था, और हाँ ये सीन पर यहाँ से जो बंदा गिरता है उसके पैर में हमें कुछ लगा हुआ देखने मिलता है, कहीं इसके वजह से भी इसे घसीट कर तो नहीं ला रहे, पता नहीं इसके बारे में। और इस आदमी के फेस पर जो चिन्ह है इसके बारे में रिसर्च करना पड़ेगा, आपको कुछ पता हो तो comment करके बताओ, आगे हम इसके बारे में बात करेंगे। हाँ लेकिन इसके बारे में हमें पता है ये गणपति है, यही रेड जैकेट पे वो आगे हमें टीजर में दिख जाता है। ये नाचना गाना छोड़ के युवा साहब यहाँ क्या कर रहे हैं? फिर तो भाई ये था कुछ डिटेल्स जिसे हमने गणपत का टीजर में नोटिस किया था, और हमें लग रहा है भले ये टीजर परफेक्ट ना हो पर इतना बुरा भी नहीं है, ठीक ठाक है भाई। हमारा ये सारे गाने साने और कहीं ये हीरोपंती जैसा ना बन जाए उसका थोड़ा डर है, पर इसमें डिटेलिंग भी देखने मिल रहा है, तो क्या पता इसका मेकर स्टोरी को लेकर सीरियस भी हो और एक अच्छा कहानी बनाया हो। देखते हैं आगे इसका ट्रेलर में हमें और क्या क्या देखने मिलता है। बाकी आपका क्या कहना है इस टीजर को लेकर हमें comment करके बता सकते हो। हम इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।